Namaskar Dosto, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GYAN KAMNA पर। तो दोस्तों RPSC 2nd grade teacher exam 2022 को लेके आप सबके लिए एक लेटेस्ट अपडेट आया है। और लेटेस्ट अपडेट ये है कि rpsc के द्वारा 2nd grade teacher exam 2022 का टाइम टेबल है वो जारी कर दिया है। जी हाँ, इस वीडियो में मैं आपको टाइम टेबल के बारे में बताऊंगा, यानी ये जो एग्जाम है वो कब से लेके कब तक आयोजित होने वाली है और इसी के साथ इस एग्जाम को लेके दो चार खास बातें वो भी आपको बताने वाला हूं। अगर आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ वो आप बने रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि वे साथी जिन्होंने rpsc 2nd grade exam 2022 के लिए आवेदन किया था वो केवल एक ही बात का इंतजार कर रहे थे कि आखिरकार rpsc के द्वारा 2nd grade exam 2022 का टाइम टेबल वो कब तक जारी किया जाएगा। तो दोस्तों फाइनली आप सबका इंतजार वो कंप्लीट हो गया है, क्योंकि rpsc के द्वारा 2nd grade teacher exam 2022 का टाइम टेबल है वो जारी कर दिया है। चलिए टाइम टेबल की बात करते हैं। दोस्तों आप हमारी स्क्रीन पे देखिएगा, ये राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर यानी rpsc के द्वारा प्रेस नोट जारी किया गया है, जो कि 11 नवंबर 2022 को जारी किया गया। और इस प्रेस नोट के अंदर 2nd grade teacher exam 2022 के टाइम टेबल के बारे में डिटेल से जानकारी दी। अब ये जो एग्जाम है वो 21 दिसंबर 2022 से लेके 27 दिसंबर 2022 के बीच में आयोजित होने वाली है। इस एग्जाम की खास बात यह है कि ये जो एग्जाम है वो तीन ग्रुप में होने वाली है, ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी। और प्रत्येक ग्रुप का जीके का जो पेपर है वो अलग-अलग होने वाला। अगर अपन यहाँ पे टाइम की बात करें तो ये एग्जाम है दो पारियों में आयोजित होने वाली है। प्रथम पारी का जो समय रहेगा सुबह 9 बजे से लेके 11 बजे तक का रहने वाला। इसके अलावा द्वितीय पारी का जो समय रहेगा दोपहर 2 बजे से लेके शाम 4:30 बजे तक का रहेगा। अगर अपन ग्रुप वाइज बात करें तो यहाँ पे देखिए ग्रुप एक के अंदर सोशल साइंस को शामिल किया गया है। अब सोशल साइंस और जीके का जो पेपर है वो 21 दिसंबर को आयोजित होने वाला है। इसके अलावा यदि अपन ग्रुप बी की बात करें तो ग्रुप बी के अंदर तीन सब्जेक्ट को शामिल किया गया है, जिसमें हिंदी, इंग्लिश और उर्दू है। और इनके जीके का जो पेपर होने वाला है वो 22 दिसंबर को आयोजित होने वाला है। और इसी के साथ हिंदी का जो मेन पेपर होगा वो भी 22 दिसंबर को होगा। और इसके अलावा इंग्लिश और उर्दू का जो मेन पेपर होगा वो 23 दिसंबर को आयोजित होने वाला है। वैसे सभी एग्जाम का जो समय रहेगा वो एक जैसा ही है। इसके अलावा यदि अपन ग्रुप सी की बात करें तो ग्रुप सी के अंदर यहाँ पे चार सब्जेक्ट को शामिल किया गया है, साइंस है, संस्कृत है, मैथमेटिक्स है और पंजाबी है। यहाँ पे देखिए जीके और साइंस का जो पेपर होने वाला है वो 24 दिसंबर को आयोजित होने वाला है। इसके अलावा संस्कृत और मैथ का जो पेपर होने वाला है वो 26 दिसंबर 2022 को आयोजित होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे अगर पंजाबी सब्जेक्ट की बात करें तो इसका जो पेपर है वो 27 दिसंबर 2022 को आयोजित होने वाला है। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्तों ये जो एग्जाम है 21 दिसंबर से लेकर 27 दिसंबर 2022 के बीच में आयोजित होने वाली।
अब अगर इस एग्जाम की और खास बात करें कि भैया इसके जो एडमिट कार्ड हैं वो कब तक आने वाले, तो दोस्तों एग्जाम के चार दिन पहले आपको एडमिट कार्ड हैं वो प्राप्त होंगे, क्योंकि चार दिन पहले ही आयोग के द्वारा है वेबसाइट पे अपलोड किए जाएंगे। और जैसे ही एडमिट कार्ड को लेकर लेटेस्ट अपडेट आएगा तो आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। इसके अलावा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से पहले आपको अपने एग्जाम सेंटर का वो पता लग जाएगा और एग्जाम सेंटर की जानकारी आपको सात दिन पहले है वो दे दी जाएगी, जिससे आपको मालूम हो जाएगा कि आपका जो एग्जाम है कौन से डिस्ट्रिक्ट में और कहां पर वो होने वाला है। तो आपको एड्रेस का पता या फिर डिस्ट्रिक्ट का पता है वो आपको यहाँ पे लग जाएगा। फुल एड्रेस का पता तो आपको एडमिट कार्ड में ही लगने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए जो आपके एडमिट कार्ड हैं वो आपको अपनी SSO ID से है वो डाउनलोड करने पड़ेंगे। जैसे ये इसके बारे में कोई नया अपडेट आएगा तो आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। बताना दोस्तों आज की वीडियो जानकारी आपको कैसी लगी। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना। और इस एग्जाम को लेकर यदि आपके और भी कोई सवाल हैं तो आप वीडियो के नीचे वो कमेंट कर सकते हैं। और इस एग्जाम के बारे में आपकी क्या राय है कि ये जो एग्जाम सेंटर है कहाँ पे आने चाहिए, होम डिस्ट्रिक्ट में या फिर अदर डिस्ट्रिक्ट में। जैसे कि अपन फर्स्ट ग्रेड की बात करें तो फर्स्ट ग्रेड के अंदर जिला मुख्यालयों के अंदर है वो यहाँ पे एग्जाम हुई थी, हालांकि सभी डिस्ट्रिक्ट में नहीं हुई थी, संभाग वाइज है वो एग्जाम हुई थी। अगर उसी आधार पे सेकंड ग्रेड की एग्जाम करते हैं तो संभाग वाइज है शायद ये होने वाली है। लेकिन सुनने में ऐसा आ रहा है, मैं पक्का आपको नहीं कह सकता कि ये जो एग्जाम है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज होने वाली है। अब होगी या नहीं होगी इसके बारे में हम कंफर्म नहीं है। इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। जो साथी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे, क्योंकि हमारे इस चैनल पर शिक्षा जगत से जुड़ी जानकारी आपको समय समय पर वो मिलती रहेगी। और मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।